आज के दौर में जहां एक तरफ पूरा देश बेरोजगारी के भीषण संकट से जूझ रहा है, वहीं अपने बिहार में कुछ ऐसे युवा उद्यमी भी हैं जो कि सीमित संसाधनों और कम पूंजी में न सिर्फ अपने लिए बल्कि दूसरे युवाओं को भी रोजगार दिलवा रहे हैं। आज हम आपको बताने जा रहे हैं अपने बिहार के सारण जिले के अकबरपुर पंचायत के युवा उद्यमी नागेंद्र सहनी के बारे में, जिन्होंने महज दो साल पहले 10 से पंद्रह हजार रुपए की पूंजी से मशरूम की खेती शुरू की थी। आज उनके मशरूम फार्म में गांव की लगभग 20 महिलाएं अपने घर के कामों को निपटाकर बचे हुए समय में काम कर रोजाना 200 रुपए कमा रही है। महज 10 से पंद्रह हजार की पूंजी से शुरुआत कर नागेंद्र आज न सिर्फ लाखों की आमदनी खुद कर रहे हैं, बल्कि क्षेत्र के अन्य युवाओं को भी प्रशिक्षण देकर उन्हें भी रोजगार में लगा रहे हैं।
मशरूम की खेती हम करते हैं अपना घर के सब का काम वाम कर करके आते हैं तो करते हैं।
महिलाओं को हम रोज़गार दिलवाते हैं, सिखाते हैं केसिंग करना, मशरूम तुड़ना, पैकिंग करना और अपना काम निपटा करके यहाँ पर आते हैं लोग। करके चार बजे तक यहाँ से फ्री हो करके फिर अपना घर के काम में लग जाते हैं। दो सौ रुपया डेली यहाँ मिलता है।
मशरूम का खेती बहुत ही सरल है और कम पूंजी में ज़्यादा आय का साधन है ये। ये खेती एक ऐसा है कि दो हज़ार से भी स्टार्ट किया जा सकता है। इस बार हमारे साथ लगभग सत्रह से अठारह नवयुवक लोग जो हैं, उनको हम जोड़ करके जो बाहर जाने के मूड में थे, उनको अपना रोज़गार दिलाने के लिए सभी को यहाँ प्रशिक्षण दिए हैं। प्रशिक्षण देने के बाद स्वयं ही अपना उस काज को कर रहे हैं, मशरूम निकाल रहे हैं।
नागेंद्र सहनी के इस काम में उनकी पत्नी और स्थानीय वार्ड सदस्य माला कुमारी भी उनका कंधे से कंधा मिलाकर साथ दे रही हैं। नागेंद्र सहनी को उनके कामों के लिए सरकार भी सराहना कर चुकी है और पुरस्कारों से भी नवाजा। सामाजिक कार्यों में आगे रहने वाले नागेंद्र सहनी ने रोजगार के लिए बिहार से बाहर जाने वाले युवाओं से भी उनके द्वारा mushroom ki kheti का प्रशिक्षण लेकर स्वरोजगार करने की अपील और पेशकश की है।
AAPKI AAWAZ के माध्यम से संदेश देना चाहते हैं कि बाहर बेरोज़गार युवा जो है भटक रहे हैं, कम पैसे में ज़्यादा इनकम के लिए एक मशरूम का व्यवसाय छोटा से छोटा कमरा में कर सकते हैं और पलायन को रोक सकते हैं।
रोजगार के लिए बिहार से पलायन कर रहे युवाओं के लिए नागेंद्र सहनी जैसे उद्यमी एक मिसाल पेश कर रहे हैं। अगर सच्ची लगन और पूरे ईमानदारी से मेहनत करें तो यहाँ भी अवसरों की कमी नहीं है और किसी को भी अपना घर छोड़कर बाहर भटकने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ममता प्रसाद के साथ अभिषेक कुमार, AAPKI AAWAZ न्यूज़, सारण।